Everyone, welcome back to our channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले प्रियम्बल का मतलब क्या होता है, ठीक है। प्रियम्बल क्या होता है? इंट्रोडक्टरी पार्ट होता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, यानी कि हमारे संविधान का जो सार है वो क्या है, प्रियम्बल। अब जो एन ए पालकीवाला थे, एक एमिनेंट यूरिस्ट थे और कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट थे, जिन्होंने प्रियम्बल को क्या कहा है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आइडेंटिटी कार्ड। अब इंडिया ने ये जो प्रियम्बल लेने का जो आइडिया है वो यूएसए से बोरो किया हुआ है, ठीक है। और ये प्रियम्बल में क्या दिया जाता है, जो हमारा Indian Constitution है वो किन ऑब्जेक्टिव्स पे बेस्ड है, ये चीज़ हमारे प्रियम्बल में बताई जाती है। और ये जो प्रियम्बल था इसको ड्राफ्ट और मूव्ड किया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा और कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली जो थी उसके द्वारा एक्सेप्ट कर लिया गया था। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो आइडिया है जस्टिस का, चाहे वो सोशल हो, इकोनॉमिक हो या पॉलिटिकल हो, वो ली गई है रशियन रेवोल्यूशन 1917 से, ठीक है। और जो आइडिया है लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी का, वो लिया गया है फ्रेंच रेवोल्यूशन का, जो कि 1789 में हुआ था, ठीक है। अब ये नीचे प्रियम्बल दिया गया है और इसको 26 नवंबर 1949 को अडॉप्ट कर लिया गया था, ठीक है। अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी अमेंडमेंट हो सकती है या नहीं हो सकती, ये आर्टिकल 368 में दिया गया है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन सबसे पहले कब अराइज हुआ था, जब केशवानंदा भारती केस था 1973 में। इसमें क्या हुआ था, पहली बार ये क्वेश्चन अराइज हुआ था कि हमारे प्रियम्बल में कोई भी अमेंडमेंट की जा सकती है या नहीं, ठीक है। तो इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि प्रियम्बल जो है वो भी कॉन्स्टिट्यूशन का एक पार्ट है, उसको भी अमेंड किया जा सकता है, यानी कि उसमें भी कुछ चेंजेस लाई जा सकती हैं, ठीक है। लेकिन जो इसके बेसिक फ्यूचर है कॉन्स्टिट्यूशन के, जो बेसिक फीचर्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, उसमें कोई भी चेंज लाए बिना हम कॉन्स्टिट्यूशन में या प्रियम्बल में चेंज ला सकते हैं, ठीक है। और पहली बार हमारा जो प्रियम्बल था उसको अमेंड किया गया था forty second constitution amendment act 1976 में, जिसके द्वारा इस हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल था उसमें तीन वर्ड्स यानी कि सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी को ऐड किया गया था।